इन दौर की देवी अहिल्या विश्व विद्याले को लेकर मध्य प्रदेश कॉंग्रिस कमेटी के प्रदेश सचिप राकेश सिंग ने एक बार फिर बड़ा खुलासा किया है सिंग के मताबिक पीते 15 सालों में भाजपा के नेताओं के संग्रक्षन में डीए वीवी में खेल बजट में करीब 31 करोड से अधिक का घपला हुआ है कॉंग्रिस नेतर राकेश सिंग यादव ने डीए वीवी पर आरोप लगाती हुए कहा कि यहां भाजपास अमर्थित प्रोफेसरों एवं भाजपास अमर्थित बुज़ुर्ग छात्रे नेताओं ने खेल विकास के नाम पर 15 सालों में 31 करोड से अधिक राश्री को राश्रे खेलों में जीत नहीं हुई है यादव ने और भी कई गंभी रारुप लगाते हुए मामली की जाच की मांग की है सिंग ने मामले में नेशनल असस्मेंट एंड एक्रिडिटेशन कांस्लिंग यानिकी नेक को पत्र लिख कर डीए वीवी के प्रष्टचार एवं चात्रों के किराफ साजिशों का खुलासा किया है वहीं यादव ने कहा कि इस प्रष्टचार की जानकारी दस्तावेजों के साथ सीम को दे दी गई है साथी अर्थिक अपराग ब्यूरम में भी इसकी शिकायत जड़ ही की जाएगी कि मिलगी होती है जब भी कोई नया नेतर तो यूनर्स इटि में परपने की कोशिश करता है कोई नया छातर नेता हाता है तो ये बुजूर की छातर नेता इन डी एवीवी के प्रोपेसरों के साथ मिल के साजिश करते हैं किसी मा eager में फज़ाते है और उसका wind आप कर देते ह आप 20 साल से देखें कोई नेतरती यूनर्ट सिटी में नहीं खड़ा होगा है क्या वज़ा रही और ये जो शात्रनेता हैं इनके बच्चों के बच्चे पढ़के निकल चुके हैं टिफिन लेके घर से निकलते हैं यूनर्ट सिटी में ही खाना काते है यूनर्ट सिटी में इसी कौन सी सोने की खान है तो वह निश्चित तोर पे बहुत बड़ी सोने की खान है जो एक इससे भी बड़ा खेल होता है वो यूनर्ट सिटी में होता है एक या दो नमबर से रोक के पास और फेल का खेल आपने देखा होगा हर साल एक ये तो नंबर से केविद्द्याधी रुखते हैं उसके बाद उनकी re-cheaking, revenuation होता है फिर उनके नंबर बढ़ जाते है ये जादू है क्या ये ये इत्वाक है कि हर साल होता है यह एक या दो नंबर से ही लोग रुकेंगे, बच्चे रुकेंगे और फिर उनके नंबर बढ़ेंगे यह जादू नहीं है, इसके पीछे रेट ता है, बीस हजार से लेके एक लाक रुपे तक की रिश्वत खाते है इसके बाद नंबर बढ़ाते हैं, यह आज से नहीं चल रहा है, बीस साल से चल रहा है और इतना अश्चर जनक है कि इतने बुद्धी जीवी शेर में कोई इस पर आवाज इसलिए नहीं उटाता है कि सबके बच्चे उस युनियर सिटी में बढ़ते हैं, आप आवाज उठाओगे, आपके पास वाज से फेकल्टी का फोन आ जाएगा, आपका बच्चा भी तो यहां है, कभी यह रुख गया तो क्या होगा तो यह एक ऐसा अंदा खेल है, ऐसा आर्थिक गोटाला है, और ऐसा ब्रस्टा चाहर है, यह जो युवाप पीडी को नस्ट कर रहा है जो बच्चा पास है, उसको दो नंबर से रोक दिया, जो बच्चा पास है, उसको एक नंबर से रोक दिया फिर इनके दलाल पुरी चात्रनेता सक्री होते हैं वीस हजार से लेके एक लाग रुपे तक जहां जैसा चेहरा है वैसा तिलक्तर के पेसे ले लेते हैं मुझूदा कुल्पती साथ आपने इस विशे में कुछ अच्छा की है मैंने नेक के डारेक्टर से च्छा की है मैंने माननी मुख्मंत्री जी को बताया है और ये विशे कुल्पती के बूते का नहीं है इस सालों से यहां एक काकस है जिसमें साजी स्पून तरीके से देवे एलिया उनिर्सिटी को अपने कभजे में रखा है यहां भी एक सफाई अभियान की जरुवत है और नेक एक मात्यम हो सकता है कि वो इन सब सवालों का जवाब ले इसको किलियर करें चात्रों के हित्में युवाओं के हित्में और उसके बाद इनको ग्रेट प्रदान करें यह सारी बाते में नहीं है बना दिया ब्लेक मेलिंग का और उसके बाद ये वोटा लवे ने आपको बताया है स्पोर्ट का, इसे अनेक संका आए है, सब जगे बजट है, ये खेल 300 करोड के बजट का है, उसको कैसे लूटना है, क्योंकि किसी का भार व्यक्ति का ध्यान नहीं जाता है यूनिएर्सिटी में, हर व्यक्ति ये सोचता ह तो उसका बच्चा पास हो जाए, उसको डिग्री मिल जाए, उसको लेके जो ब्लेक मेलिंग होती है, उसका पेमाना बहुत जबर जस्ते है, और उसी को उजागर करा है, और लड़ाई को हम आगे तक ले जाएंगे, जो मिर्ची कार्ण में छात्र को फजाया, वो प्रोफे ती से दारे